नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। जनता दल यूनाइटेड यानी कि jdu, जो bihar की एक प्रमुख राजनीतिक पार्टी है, ने हाल ही में अपने संगठन के विभिन्न प्रकोष्ठों में नई नियुक्तियों की घोषणा की है। इस कदम का उद्देश्य पार्टी के संगठनात्मक ढांचे को सुदृढ़ बनाना और आगामी चुनाव की तैयारियों को मजबूत करना है। आपको बता दें कि इस क्रम में भारती मेहता को महिला मोर्चा का प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, जबकि पूर्व मंत्री डॉक्टर रंजू गीता को महिला मोर्चा की प्रदेश प्रभारी बनाया गया है। इसके नेतृत्व में महिला मोर्चा को और अधिक प्रभावी बनाने की दिशा में काम किया जाएगा। अति पिछड़ा प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष पद पर पूर्व सांसद चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी को नियुक्त किया गया है। इस प्रकोष्ठ का उद्देश्य पिछड़ा वर्ग के हितों की रक्षा करना और उनके मुद्दों को प्रमुखता से उठाना है। युवा प्रकोष्ठ में मनीष कुमार को प्रदेश अध्यक्ष और वशिष्ठ सिंह को प्रभारी के रूप में जिम्मेदारी सौंपी गई है। यह प्रकोष्ठ युवाओं के मुद्दों को पार्टी के एजेंडे में प्राथमिकता देगा और युवाओं को पार्टी से जोड़ने के प्रयास करेगा। छात्र jdu के तहत राधे श्याम को प्रदेश अध्यक्ष और विधान पार्षद वीरेंद्र नारायण यादव को प्रभारी नियुक्त किया गया है। इस प्रकोष्ठ का मुख्य उद्देश्य छात्रों के बीच पार्टी की लोकप्रियता बढ़ाना और छात्रों के मुद्दों को ध्यान में रखते हुए पार्टी की नीतियों को दिशा देना है। अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ में अशरफ अंसारी को प्रदेश अध्यक्ष और मेजर इकबाल हैद को प्रभारी बनाया गया है। अल्पसंख्यक समुदाय के हितों और उनकी समस्याओं को उठाने के लिए प्रकोष्ठ काम करेगा। अनुसूचित जाति प्रकोष्ठ के अध्यक्ष पद पर राजेश त्यागी और प्रभारी पद पर पूर्व विधायक अरुण मांझी को नियुक्त किया गया है। अनुसूचित जनजाति प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष के रूप में सुरेंद्र उरांव को चुना गया है। इन प्रकोष्ठों का मुख्य उद्देश्य दलित और आदिवासी समुदायों के मुद्दों को उठाना और उनके विकास के लिए योजनाएं तैयार करना है। मैं आपको बता दें कि किसान प्रकोष्ठ में मनोज कुमार को प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी गई है। यह प्रकोष्ठ किसानों के मुद्दों को प्रमुखता से उठाएगा और उनकी समस्याओं के समाधान की दिशा में काम करेगा। चिकित्सा प्रकोष्ठ के लिए डॉक्टर एन एल बिंग सी को प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वहीं व्यवसायिक प्रकोष्ठ के अध्यक्ष धनजी प्रसाद और और प्रभारी विधान पार्षद ललन सराफ होंगे। तकनीकी प्रकोष्ठ में रामचरित्र प्रसाद को प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। शिक्षा और मीडिया प्रकोष्ठ के अध्यक्ष पद पर सुनील कुमार को और मीडिया प्रकोष्ठ के प्रभारी पद पर नीतीश पटेल को नियुक्त किया गया है। वहीं आपको बता दें कि नियुक्तियों से यह स्पष्ट होता है कि jdu अपने संगठन को मजबूत करने और विभिन्न समुदायों व वर्गों के मुद्दों को प्रमुखता से उठाने के लिए तैयार है। पार्टी ने इन प्रकोष्ठों के माध्यम से आगामी राजनीतिक चुनौतियों से निपटने और प्रभावी नेतृत्व स्थापित करने का प्रयास किया है।
इन सभी नियुक्तियों का उद्देश्य पार्टी को अधिक समर्पित और संगठित बनाना है ताकि वह भविष्य की चुनावी चुनौतियों का सामना कर सके। वहीं आपको बताते चलें कि इन नेताओं की नियुक्ति से पार्टी के संगठनात्मक ढांचे में नई ऊर्जा का संचार हुआ है और यह उम्मीद की जा रही है कि इनके नेतृत्व में पार्टी के विभिन्न प्रकोष्ठ बेहतर प्रदर्शन करेंगे। तो फ़िलहाल के लिए बस इतना ही। बड़ी खबर के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ek news 24। धन्यवाद।